हेलो दोस्तों, मैं सुप्रिया आप सभी को SUPRIYA EDUCATION HUB YouTube channel पे स्वागत करती हूँ। आज के वीडियो में हम लोग क्या जानेंगे, देखिए बहुत सारे स्टूडेंट जो है ना वो टेलीग्राम पे, इंस्टा पे सभी जगह मैसेज कर रहे ये जो पार्ट वन का प्रैक्टिकल का एग्ज़ाम होगा वो कब होगा। तो मैं आप लोगों को बता दूं, सेशन 2020 से 2023 के स्टूडेंट जो पार्ट वन के हैं और वो क्या कर रहे हैं, अपने प्रैक्टिकल एग्ज़ाम की वेट कर रहे हैं। तो देखिए 20 से 23 का जो एग्ज़ाम हुआ था 11 मई से हुआ था 28 मई तक, आप सभी को पता होगा। तो उसका जो है ना कॉपी चेक करने के लिए भेज दिया गया है और आप लोगों का प्रैक्टिकल की एग्ज़ाम की तिथि भी इस म-, इसी मंथ में कुछ दिनों में आप लोगों को बता दिया जाएगा प्रैक्टिकल का एग्ज़ाम का डेट। अभी ये नहीं बताया गया है कि प्रैक्टिकल एग्ज़ाम कब होगी, लेकिन इतना समझ लीजिए प्रैक्टिकल का एग्ज़ाम इसी मंथ में होगा और आप सभी का कॉपी जो है वो चेक करने के लिए भेज दिया गया है। चलिए 20 से 23 पार्ट वन वालों के लिए यही न्यूज़ था और 20 से 23 के पार्ट टू का एग्ज़ाम भी इसी साल में होगी, अगले छः मंथ में। हमेशा यूनिवर्सिटी के तरफ से, यूनिवर्सिटी को है ना, शिक्षा विभाग को परीक्षा कैलेंडर भेज दिया गया है, जिसमें अगले छः मंथ में सारे के सारे एग्ज़ाम कराने की बात कही गई है। और हमेशा जो गिनती हो रही है अभी एग्जामिनेशन लेने की, वो 20 से 23 पार्ट टू, उन्नीस से उन्नीस, दो हज़ार उन्नीस से 22 का पार्ट टू और पार्ट थ्री और 21 से 24 के पार्ट वन की, यही सब एग्ज़ाम डेली मतलब कि हमेशा न्यूज़ में यही देता है, अगले छः मंथ में एग्जामिनेशन हो जाएगी। तो 20 से 23 की पार्ट टू की भी आप लोग पढ़ाई कीजिए अच्छे तरीके से, क्योंकि आप लोगों का एग्ज़ाम भी इसी साल होगा। चलिए 20 से 23 वालों के लिए बस प्रैक्टिकल का एग्जाम कब होगा, यही सारे स्टूडेंट का डाउट था। तो इस मंथ में आप लोगों का रूटीन देखने को मिल जाएगा, इसी वीक में ही आ जाएगा। ओके, बहुत जल्दी आप लोगों को तिथि देखने को मिलेगी। चलिए अब 19 से 22 के बारे में बात कर ले तो 19 से 22 सेशन वाले स्टूडेंट आप लोगों के लिए केंद्र डिसाइड कर लिया गया हुआ है। 50 केंद्र पे आप लोगों का एग्जामिनेशन होगा और आप लोगों को सभी कॉलेज से उनके कॉलेज में क्या क्षमता है ये सारी बातें अभी पूछी जा रही है आप लोगों को इसी सप्ताह में। ओके, इसी सप्ताह में मतलब आज संडे है, मतलब मंडे से लेकर सैटरडे के बीच में आप लोगों को एग्जामिनेशन का रूटीन भी देखने को मिल जाएगा और उससे पता चल जाएगा आप लोगों को एग्जामिनेशन कब से स्टार्ट होगी। और आप लोगों में से उन किसी भी स्टूडेंट को पार्ट वन या पार्ट टू का गेस पेपर, क्वेश्चन बैंक और टॉप टेन क्वेश्चन चाहिए होगा तो आप लोग मुझसे कांटेक्ट करके टेलीग्राम पे ले लीजिएगा। क्या करना होगा, आप लोगों को टेलीग्राम ग्रुप में ज्वाइन होना होगा और उसके ऑनर को पर्सनली मैसेज करना होगा। जो कुछ भी चाहिए होगा लिख के भेज दीजिएगा। ओके, सिर्फ हाई मैसेज नहीं कीजिएगा, जो कुछ भी चाहिए होगा वो आप लोग अपना लिख के भेज दीजिएगा, मैं आप लोगों को प्रोवाइड करवा दूँगी। और मैथमेटिक्स ऑनर्स के स्टूडेंट होंगे तो आप लोगों को क्वेश्चन बैंक का सॉल्यूशन भी प्रोवाइड करवाया जाएगा, उसका पीडीएफ आप लोग जाके ले सकते हैं। और अगर देखिए आप लोग अगर ख़रीद नहीं सकते हैं तो मैं वीडियो पूरा प्रोवाइड करवाई हुई हूँ, तो आप लोग वीडियो से जाके समझ के वहाँ से लिख लीजिए। लेकिन अगर पीडीएफ चाहिए होगा तो आप लोग कांटेक्ट करके खरीद सकते हैं, ठीक है। तो अभी और क्या न्यूज़ है मैं बताती हूँ।
और एक ये न्यूज़ है कि पार्ट टू में जो फॉर्म भरने की तिथि है वो नहीं बढ़ाई जाएगी। फॉर्म लगभग संतानवे हज़ार स्टूडेंट जो है वो भर चुके हैं, बस उन्हीं संतानवे हज़ार बच्चे की परीक्षा ली जाएगी। देखिए क्या है, बी आर डी बिहार विवि के स्नातक पार्ट टू की परीक्षा में संतानवे हज़ार छात्र छात्राएं शामिल होंगे। रजिस्ट्रेशन में गड़बड़ी होने के कारण फॉर्म भरने में काफ़ी समय लगा। U S M S I S के समन्वयक डॉक्टर टी के डे ने टी के डे ने कहा कि अब फॉर्म भरने की तिथि नहीं बढ़ेगी। हालांकि 19 से 22 के इस सत्र की परीक्षा कब होगी इसे लेकर अब तक शेड्यूल तय नहीं हुआ है। ओके, तो अभी आप लोग का रूटीन आया ही नहीं है, तो मतलब इस सप्ताह में आ जाएगा, आप लोग बस तैयारी करते रहिए। ओके, जब भी आएगा मैं आप लोग को इन्फॉर्म कर दूंगी। इस साल इस सत्र के छात्रों के थर्ड पार्ट की परीक्षा हो जानी जा, हो जानी चाहिए थी, लेकिन सत्र लंबित होने के कारण अब तक सेकेंड पार्ट की परीक्षा भी नहीं हो सकी। परीक्षा नियंत्रक डॉक्टर संजय कुमार ने कहा कि अगले छः माह में सभी लंबित परीक्षा लेने की योजना है। शिक्षा विभाग को कैलेंडर दिए गए हैं। और देखिए, जो भी स्टूडेंट बीस से तीस के पार्ट वन के स्टूडेंट है वो कम से कम अपना प्रैक्टिकल का कॉपी बना के तैयार कर लीजिएगा। प्रैक्टिकल के कॉपी में क्या लिखना होता है ये सभी आप लोगों को पता ही होगा, नहीं पता है तो मैं आप लोगों को बता देती हूँ। बस आप लोगों को कॉपी और बुक जाके मार्केट से खरीद लेना होता है। अगर आप लोग बुक नहीं खरीद, कॉपी तो खरीदना ही पड़ेगा, अगर बुक नहीं खरीदना चाहते हैं तो आप लोग मेरे टेलीग्राम से आके केमिस्ट्री का उसका सोल्यूशन का पीडीएफ भी ले सकते हैं। ओके, केमिस्ट्री का, लेकिन फिजिक्स का लेना होगा तो मुझे पर्सनली मैसेज करके ले लीजिएगा। ओके, आप लोग को फिजिक्स केमिस्ट्री का मिल जाएगा उसके सॉल्यूशन। और आप लोगों को क्या करना होगा, आप लोग को मैं सिलेबस सारा का सा, जितने भी प्रैक्टिकल के सब्जेक्ट होते हैं सारे का मैं सिलेबस प्रोवाइड करवाई हुई हूँ। तो आप लोग वहाँ से सिलेबस से क्वेश्चन देखिएगा, गूगल से आंसर देख के लिख सकते हैं। अगर गूगल पे आंसर नहीं मिलता है तो फिजिक्स केमिस्ट्री का अगर चाहिए होगा सोल्यूशन तो मुझसे ले सकते हैं कॉन्टैक्ट करके। ओके, तो ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye. I hope आप लोग इस वीडियो में कुछ तो जाने होंगे। ओके, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye, thank you.